नमस्कार। और आज क्या बात करें, मतलब खुशी है क्योंकि मैच वैसा खेला है, गेम वैसा दिखा है। और मैं एक चीज के लिए थोड़ा सा बोलना चाहूंगा कि मैं फर्स्ट हाफ जो है वो सही से देख नहीं पाया क्योंकि मैं कुछ ज़्यादा बिजी था। एक बजे तो रात को एक बजे तो मैं अपने होटल पे ही पहुंचा हूँ, रूम पे। तो थोड़ा सा फर्स्ट हाफ मैंने मिस कर दिया। तो अगर फर्स्ट हाफ में कुछ ऐसी चीज़ हुई होगी जो बहुत इंपॉर्टेंट रही होगी, जो मैंने मिस कर दी होगी, तो वो कमेंट में आप जरूर लिख देना। मतलब गोल मैंने देख लिए थे, लेकिन सेकंड हाफ से मैंने फुल मैच देखा और सेकंड हाफ के पांच मिनट जो स्टार्टिंग के पांच मिनट देखे, उससे ही मैं समझ गया कि फर्स्ट हाफ भी काफी बेटर खेला होगा। और सेकंड हाफ में कुछ चेंजेस भी किए थे, लेकिन सेकंड हाफ के स्टार्टिंग के केवल पांच मिनट में 45 टू 50 मिनट के बीच में तीन clear cut goal scoring chance हमने बनाए थे। उससे मैं समझ गया था कि आज हमारी टीम के अंदर क्या भूख है। तो मतलब मुझे ऐसा लगता है कि मैंने जो फर्स्ट हाफ मिस भी किया होगा तो मैंने कोई बहुत बड़ी चीज मिस नहीं करी, क्योंकि सेकंड हाफ में हमको जो दिखा है वो तो भैया मतलब क्या मजेदार दिखा है। अभी इसमें कुछ हमारे रहेंगे, कुछ है ना जिनको मिर्ची लगती है, तो वो ऐसा बोलेंगे कि अरे Maldives है, Maldives के अगेंस्ट मार दिए तो क्या है। देखिए भैया, अभी हम सैफ कप में हमारी हालत थोड़ी सी है ना खस्ता लग रही थी हमको, क्योंकि हमारी टीम बेटर ऑर्गेनाइज्ड नहीं लग पा रही थी हमको। लेकिन यहां पर मैं बोलूंगा कि आप तारीफ कीजिए बिबियानो साहब की कि उन्होंने टीम के ऊपर वर्क किया है, जितना टाइम उनको मिला है उन्होंने टीम ऑर्गेनाइज करी है, ये चीज आपको मानना पड़ेगा। विड्थ का जो यूज किया है आज इंडियन टीम ने, आप देख सकते थे पूरा गेम कितना स्प्रेड करके खेल रही थी। मतलब Maldives को चांस ही नहीं दे रही थी वो सही से। कुछ चांस Maldives ने क्रिएट करने की कोशिश करी थी, हमारे फाइनल थर्ड तक पहुंचे भी थे, लेकिन इंडिया तो मतलब आज सवा शेर थी भैया, सवा शेर थी आज। और आप हमारे गोल भी देखिए, पहला गोल मतलब डिफेंस को हमने बीट किया है स्पीड प्लस स्किल से, ठीक है। तो ये एक इंडिविजुअल क्वालिटी प्लेयर का एक कॉन्फिडेंस लेवल बूस्ट किया है, वो भी एक बात है, ठीक है। ये देखिए एक एक कोचिंग पॉइंट्स की बात होती है कि कोच कैसे वर्क कर रहा है प्लेयर्स के ऊपर after seeing performance in SAFF Cup, क्योंकि कुछ मैचेस में सैफ कप में हमने उस तरीके से नहीं परफॉर्म किया था जिस तरीके से इंडिया को करना चाहिए था। तो बिबियानो सर ने किस तरह से मोटिवेट किया प्लेयर्स को, किस तरह से ट्रेनिंग में उनका कॉन्फिडेंस जो है वो बढ़ाया है, इसके लिए उनकी तारीफ होनी चाहिए। फिर सेकंड गोल जो हमारा हुआ, चलिए वो डिफ्लेक्ट हुआ और शॉट जो है अंदर चला गया। तो एक वो बात वहां पे बोल सकते कि we were lucky in that goal, but हम मेहनत कर रहे थे और हमको वो मेहनत का फल मिला, वो सेकंड गोल, वो भी ऐसे तो मिला नहीं है, ठीक है। फिर उसके बाद तीसरा गोल, क्या ट्रांजिशन मूवमेंट बनाया इंडिया ने, क्या ट्रांजिशन मूवमेंट बनाया। आप देखिए उस ट्रांजिशन मूवमेंट को कितना सॉलिड अटैक को क्रिएट किया था और कितना अच्छा उस पर डिसीजन मेकिंग थी कि सही पास, सही एक अच्छा टैप इन और उस पर अच्छे से फिनिश। उसके बाद चौथा पेनाल्टी, तो वो पेनाल्टी हमको कैसे मिली आप देखिए। पूरा सेकंड हाफ फाइनल थर्ड में इंडिया कितना टाइम बिताई है, कितना टाइम फाइनल थर्ड में बिताई है। गेम मतलब इतना क्विक स्प्रेड होता था, इतना क्विक स्क्वीज होता था कि सामने वाली Maldives एकदम भौचक्का हो जाए। मतलब मुझे गेम देख के एक एक प्लेयर की तारीफ करने का मन हो रहा है, एक एक प्लेयर का गेम मुझे इंडिविजुअली कहें, टीम गेम के हिसाब से कहें, बिल्कुल पसंद आया। उसके बाद जो हमको पांचवा गोल मिला उसमें आप देखिए हमारे प्लेयर ने स्पेस फाइंड करी, ठीक है, दिस इज कॉल्ड क्रिएटिविटी, क्योंकि आप अगर स्पेस फाइंड कर रहे हो भाई आपकी क्रिएटिविटी है, और आप शॉट ले रहे हो मतलब कॉन्फिडेंस लेवल आपका कहां से ले रहे हो उसका आप डिस्टेंस देखिए, उसके बाद आप ऑन टारगेट मार के गोल भी स्कोर किया आपने, मतलब टीम का कॉन्फिडेंस फुल ऑन है। पांच गोल हमने मारे हैं Maldives पे, तो इसमें आप बिल्कुल ये मत देखिएगा कि कुवैत ने तो ज्यादा मार दिए तो क्या होगा, सऊदी ने तो टीम पे ज्यादा मार दिए तो अब क्या होगा, एक गोल से अप है ना गोल डिफरेंस के हिसाब से। तो मैं आपको बताना चाहूंगा पूरे गेम के हिसाब से आप सोचिए हमारे कितने गोल हो सकते थे, हमारे लगभग मतलब टेन प्लस तो होते ही थे, टेन प्लस तो मतलब होना ही था, लेकिन आप ये देखिए कि हमारी टीम अभी बेटर ऑर्गेनाइज्ड है। आप इस मैच में अगर आप कुछ चीजों पे अगर गौर करेंगे तो कुछ ऐसे पॉजिटिव पॉइंट्स हमको दिख रहे हैं हमारी भारतीय फुटबॉल टीम में। सबसे पहला पॉइंट जिसकी वजह से मुझे लगता है कि मैच जीत गए, एक सिंगल चीज वो बताऊं क्या है, पासिंग एंड सपोर्ट प्ले। ये एक सिंपल सी बात जो कि एक बेसिक चीज होती है। अब देखिए पास हमारे प्लेयर की है, सपोर्ट, बस इतना ही तो था, इतना सही किया है वो, और मिस पासेस कम से कम किए। ये सबसे एक अच्छी बात होती है, मिस पासेस आप कितने कम करेंगे आपके पास बॉल पोजीशन होने वाला है, आपके पास ज्यादा बेटर चांसेस है अटैक क्रिएट करने के, सिंपल। तो इंडिया के पास ज्यादा थे, सिंपल सी बात है। उसके बाद पासिंग एंड सपोर्ट प्ले के बाद दूसरी चीज थी पेनेट्रेटिव पासेस। पेनेट्रेटिव पासेस होते हैं एक रिस्की पासेस, उसमें अगर आप जो है वो एक रिस्की पास होता है, उसमें अगर आप पास दे भी रहे हो तो बॉल लूज करने के चांसेस में भी हो सकते हैं, अगर प्लेयर रिसीव ना कर पाए, प्लेयर चेंज ऑफ डायरेक्शन जो भी मूवमेंट्स है वो क्रिएट ना कर पाए। तो पेनेट्रेटिव पासेस हमने सक्सेसफुल करे ज्यादा से ज्यादा, और वो भी हमने फाइनल थर्ड में अच्छे अच्छे कर रहे, ये भी एक बहुत अच्छी बात है। और हमारे प्लेयर्स की क्वालिटी की बात करना पड़ेगा, इंडिविजुअल क्वालिटी की, मतलब मैं तो मेरे चेहरे पे दिख रही है खुशी, मैं बड़ा मजा आया मुझे। और अगली चीज मुझे क्या मजा आया कि हमारी टीम जो विड्थ का यूज कर रही थी, मुझे बहुत पसंद है जब मतलब विड्थ का यूज करते हैं, पूरा गेम ओपन अप कर दिया तो सामने टीम जो है अपने को स्पेस देती है बीच में, और हम एकदम तुरंत घुसते अंदर, और ये लो अपना अटैक, ये घुसे हम फाइनल थर्ड में, और ये एकदम खेल खल्लास। ये मुझे बड़ा मजा आया देख के। और एक चीज फिर coordination, coordination is very important. Coordination देखिए था आज के मैच में कोऑर्डिनेशन मतलब कि भाई एकदम ये लॉन्ग बॉल डल रही है, हमारा प्लेयर पहुंच रहा है, ठीक है, इधर से क्रॉसेस डल रहा है। हाँ, इस बात में मैं कुछ बोल सकता हूं कि we can work better on crosses, ठीक है, फिनिशिंग इस पे वर्क कर लिया तो फिर तो मतलब चार चांद लग जाएंगे भैया। तो इतनी सी बात है, मतलब कि बेटर ऑर्गेनाइज्ड लग रही है इंडिया टीम। कहां वर्क करना है, थोड़ा सा हमको करना है फिनिशिंग पे, बस फिनिशिंग करना है। क्रॉसेस भी आ रहे हैं, क्रॉसेस भी आ रहे हैं, फिनिशिंग बस इतना अगर सही हो जाए ना, फिनिशिंग की डिसीजन मेकिंग और स्ट्रांग हो जाए, मजा आ जाएगा। ये टीम से भी हम उम्मीद अब बहुत बढ़ने लग गई है आपकी। हाँ, लेकिन हाई एक्सपेक्टेशन मत बढ़ाइएगा, लेकिन मैं एक बात बोलूंगा कि पॉजिटिविटी जरूर रखिएगा, क्योंकि ये टीम फुल पॉजिटिविटी के साथ उतरी है। So when they are positive, हमको भी तो पॉजिटिव रहना भैया, ठीक है, और हम है पॉजिटिव। और सबसे अंत में सबसे अच्छी चीज क्या लगी, फिजिकल प्रेजेंस का यूज, ठीक है, ये सबसे अच्छी बात। क्योंकि अब देखिए कि इंडियन टीम के पास अगर आप देखेंगे सैफ रीजन में, तो हमारे पास फिजिकल प्रेजेंस बेटर होता है, ठीक है, या काफी कंट्रीज में देखेंगे आप, काफी कंट्रीज के हिसाब से भी, एशिया के भी फिजिकल प्रेजेंस में हम काफी बेटर है। मतलब not every player is physically very good in Indian team, but कुछ प्लेयर्स और आ, मतलब कि ज्यादा से ज्यादा बोल सकते हैं, बहुत अच्छी फिजिक का यूज कर सकते हैं। और वो यूज मुझे आज के मैच में दिखा है जो हमने Maldives के अंडर 17 के अगेंस्ट किया है। फिजिकल प्रेजेंस बिल्कुल दिखा है, मतलब कि फुल सील्डिंग, फुल कवरिंग है ना, फुल दे रहा है, बिल्कुल टसलिंग चल रही है ये। तो ये चीज, हर चीज मतलब हर आप एंगल से देखेंगे आपको काफी इंप्रूवमेंट दिख रहा है इस टीम में, मुझे दिखा, मे बी आपको भी दिखा ही होगा। और एक चीज मैं कहना चाहूंगा कि पूरी टीम की तारीफ तो जरूरी है ही, क्योंकि टीम वर्क है, टीम गेम है, कोच की भी तारीफ, प्लेयर्स की भी तारीफ। लेकिन एक प्लेयर ऐसा था आज जिसको हमने पहले शायद मिस किया देखना, और शायद बिबियानो सर ने भी उनको नहीं लेके आया, लालमिंग चुंगा फनाई। ये जो प्लेयर था नंबर 18, छोटा सा है ना, आपको लगा होगा जब प्लेइंग आई होगी, मतलब कि जब वो लाइनअप में खड़े होंगे तो आपको लगा होगा यार इतने छोटे से को कहां से ला लिया, लेकिन देखा एकदम छोटा पैकेट बड़ा धमाका एकदम कर दिया। तो बड़ा मजेदार गेम खेला और काफी टैलेंटेड प्लेयर, मतलब है ना, फ्री किक भी ले सकते हैं भाई साहब और गेम बना सकते हैं, मतलब वाह, टैलेंट की बात, टैलेंट की कमी नहीं है। तो मतलब कि बिबियानो साहब ने काफी दिमाग लगाया है, बहुत वर्क किया है, टैक्टिकली, टेक्निकली, सब सब जगह पे मतलब वर्क किया था इस मैच के हिसाब से। मतलब इस क्वालिफायर्स के लिए फुल तैयारी से आई है इंडियन टीम, ये आप सीधे सीधे कह सकते हैं। और हाँ, कुछ चीजें हम इंप्रूव करने वाले हैं और करेंगे। आप देखिएगा नेक्स्ट मैच में फिनिशिंग पे थोड़ा सा और बेटर वर्क दिखेगा आपको, मुझे ऐसा लगता है, क्योंकि आपने देखा पांच गोल भी हो गए थे। बिबियानो साहब का जो फेस था वो कहीं ना कहीं उनको ऐसा था कि काफी चीजें मिस हो रही है, मैं कहां पे वर्क करूंगा, वो फेस देख के समझ में आ रहा था, तो वर्क करेंगे बिल्कुल, आप देखिएगा। और रही बात हमारे अगले मैच की कि कुवैत से क्या होगा, देखिए मैं आपको सिंपल सी बात बताता हूं, कुवैत जो है, कुवैत को हम हरा सकते हैं इफ हम ऐसे ही खेलें, सेम इंटेंसिटी लेवल, एकदम पीक पीक परफॉर्मेंस देना है हमको, मतलब पीक परफॉर्मेंस फुल एकदम बूम, ये चलेगा, हम जीतने वाले हैं, मैं बता रहा हूं जीतने वाले हैं। और देखिएगा अगर सेम, मैंने क्या बोला, same performance, same peak performance अगर फॉलो किया, सेम ऐसे पेनिट्रेटिव पासेस ट्राई करने की कोशिश करी, रिस्क लेने की कोशिश करी, है ना, अपनी स्पीड का यूज किया, फिजिकल प्रेजेंस का यूज किया, जो जो हो सकता है, कोऑर्डिनेशन फुल दिखाया, आप देखिएगा कुवैत के अगेंस्ट हमारी इंडिया टीम फाड़ खेलेगी, फाड़।
और नहीं खेली तो फिर मे बी हम कुछ मिस्टेक्स करेंगे, इसकी वजह से नहीं होगा। वरना वैसे तो अभी की सिचुएशन के हिसाब से थम्स अप बिल्कुल झकास खेलने वाली है। तो अभी देखिए गोल डिफरेंस में आप बोल सकते हैं थोड़ा सा हमको छह सात है ना, छह तो मार ही देना था, लेकिन ठीक है हमने पांच ही मारे, काफी सही बेटर कंडीशन में अभी भी है। कुवैत को हमको हराना है, सिंपल सी बात है, ठीक है। तो देखते हैं फिर कुवैत के साथ क्या होगा। अभी फिलहाल आप इस जीत के लिए खुश रहिए, पॉजिटिव रहिए, मजे कीजिए, ठीक है। तो इसी तरह आप भारतीय फुटबॉल को सपोर्ट करते रहिए। बहुत बहुत शुक्रिया वीडियो देखने के लिए। जय हिंद, जय भारत।